आदरणीय धम्म साथियों, नमो बुद्धाय, गुड मॉर्निंग, टच दिलेक। आज का दिन तिब्बत, तिब्बतियों एवं विश्व के लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह एक पर्व की तरह है। आज ही के दिन 33 वर्ष पूर्व 10 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को करुणा के प्रतीक परम पावन चौदहवें dalailama तेंजिन ग्यात्सो जी को चीन के खिलाफ अहिंसा के मार्ग पर चलकर तिब्बत की स्वतंत्रता एवं मानवाधिकारों को प्राप्त करने हेतु 40 वर्ष के कड़े संघर्ष के बाद विश्व में सर्वोच्च सम्मान नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। विश्व भर में उनके सम्मान में तमाम आयोजन हो रहे हैं, लोग खुशियां मना रहे हैं, उनको बधाइयां दे रहे हैं। तो उस समय की नॉर्वे की नोबेल पुरस्कार समिति ने परम पावन dalailama जी के बारे में कहा था कि, इसको मैं अंग्रेजी में कहना चाहूँगा जैसा कि कहा गया था, the 54 year old Tibetan Buddhist leader who fled to India in 1959 after an abortive uprising against Chinese rule in which thousands of people were killed was being recognized because he consistently has opposed the use of violence in his campaign. अर्थात हिंदी में कहा जाए कि चौवन वर्षीय तिब्बती बौद्ध धर्मगुरु जो उन्नीस सौ उनसठ में चीनी शासन के खिलाफ असफल विद्रोह के बाद भारत की शरण में आ गए थे। इस विद्रोह में हजारों लोग मारे गए थे। उनको इस पुरस्कार के लिए इसलिए योग्य माना गया क्योंकि उन्होंने इस संघर्ष के दौरान लगातार हिंसा के इस्तेमाल का विरोध किया है। तो ये कमेटी ने कहा था। इसके आगे कमेटी कहती है, he has advocated peaceful solutions based upon tolerance and mutual respect in order to preserve the historical and cultural heritage of his people. अर्थात उन्होंने कहा कि अपने लोगों की ऐतिहासिक और सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए सहिष्णुता और आपसी सम्मान पर आधारित शांतिपूर्ण समाधानों की वकालत की है। यह खबर द न्यूयॉर्क टाइम्स के सेक्शन ए के पेज नंबर छः में 6 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में प्रकाशित हुई थी। अगर बौद्ध जगत की बात करें तो यह सर्वोच्च सम्मान विश्व की सिर्फ तीन महान विभूतियों को ही प्राप्त हुआ है। सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़सठ में जापान के लेखक यासुनारी कावाबाता को साहित्य के क्षेत्र में यह पुरस्कार प्राप्त हुआ था। दूसरे परम पावन चौदहवें dalailama जी को यह सम्मान 10 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को शांति के क्षेत्र में कार्य करने के लिए प्राप्त हुआ था। और तीसरा उन्नीस सौ इक्यानवे में बर्मा की पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती आंग सान सू की जी को बर्मा में सरकार के खिलाफ अहिंसा के मार्ग पर चलकर लोकतंत्र एवं मानवाधिकारों हेतु शांति के लिए प्राप्त हुआ था।
इसके अलावा अगर हम विश्व पटल पर देखें तो विश्व में मानव मूल्यों को बढ़ावा देने, सर्वधर्म समभाव की वकालत करने, पर्यावरण के रख रखाव एवं शांति की स्थापना करने हेतु परम पावन dalailama जी का योगदान अनुकरणीय है। इसके लिए विश्व के लोग हमेशा आपके आभारी एवं ऋणी रहेंगे। परम पावन जी के जीवन के संघर्ष को भी हमें समझने की आवश्यकता है। उनके जीवन को, उनके जीवन के जो पहलू हैं, उनको भी हमें समझना चाहिए कि किस तरह से मात्र 16 वर्ष की आयु में 1950 में तिब्बत की धार्मिक एवं राजनीतिक पद को ग्रहण कर 60 लाख से अधिक तिब्बतियों की ज़िम्मेदारी उन्होंने अपने कंधों पर ले ली। उस समय वे स्वयं ही एक बालक की तरह थे तथा ऊपर से चीनी सरकार द्वारा निरंतर तिब्बतियों पर अत्याचार किए जा रहे थे। वह 1950 से लेकर उन्नीस सौ उनसठ तक निरंतर मुश्किल समय में चीनी सरकार के, सरकार से समाधान का रास्ता खोजते रहे तथा अपने लोगों को सुरक्षित रखने का भी प्रयास करते रहे, मगर स्वयं की जान पर खतरा मंडराने लगा। इसलिए तिब्बत की जनता ने अनुरोध किया कि आप कहीं सुरक्षित स्थान पर चले जाएँ, जिससे कि आप हमारा भला कर सकें। आपकी अगर जान सुरक्षित होगी तो आप हमारे अधिकारों के लिए, हमारे हमारे जो कर्तव्य हैं, हमारी जो उम्मीद है, उस पर आप खरा उतर सकते हैं। इसलिए परम पावन जी कहा जाए तो बेमन से मजबूरन तिब्बत देश छोड़कर भारत में शरण के, शरणार्थी के रूप में पधारे। तब से लेकर अब तक निरंतर सभी तिब्बतियों को, चाहे वे भारत में रह रहे हों, अमेरिका में हों, यूरोप में हों, अन्य देशों में हों, यहाँ तक कि तिब्बत में रह रहे हों, उन सभी को अपने अपने विचारधारा के माध्यम से एक सूत्र में पिरोए हुए हैं तथा हमेशा चीनी सरकार के खिलाफ हिंसा न करने की सलाह देते हैं और उनका लोग पालन भी कर रहे हैं। और अभी तक अगर आज़ादी, तिब्बत की आज़ादी या स्वतंत्रता की बात करें तो बिना किसी हिंसा के वो मध्य मार्ग पर चल कर के आज़ादी को प्राप्त करने के लिए प्रयास प्रयासरत हैं और उनके साथ साथ निर्वासन सरकार और उनके लोग विश्व में जहाँ भी हैं, उनके इस विचार का, उनके इस मार्गदर्शन का अनुसरण कर रहे हैं। अगर भारत के दार्शनिक एवं आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखें तो उन्होंने भारतीय प्राचीन ज्ञान को विश्व के तमाम देशों में पहुँचा दिया, खासकर यूरोप, अमेरिका, जहाँ पहले बौद्ध धर्म के मानने वाले इतने लोग नहीं थे। उन देशों में परम पावन जी और उनके शिष्यों के द्वारा, उनके शिष्य विद्वानों के द्वारा अलग अलग जगह पर बौद्ध धर्म को, बौद्ध दर्शन को फैलाया गया है, अर्थात परिचय, बौद्ध दर्शन का परिचय दिया गया है, जहाँ लोग इसका अभ्यास करके अपने जीवन को अर्थपूर्ण बना रहे हैं, ध्यान साधना कर रहे हैं।
दूसरा, अगर बौद्ध मनोविज्ञान के क्षेत्र में अगर देखें तो विश्व के कई ख्याति प्राप्त वैज्ञानिक, चिकित्सक, न्यूरोलॉजिस्ट, फिजिसिस्ट आदि उनके साथ पिछले चार दशकों से अधिक समय से संवाद करते आ रहे हैं, जिससे वैज्ञानिक लोगों को तथा बौद्ध दर्शन के लोगों को विज्ञान से भी सीखने का अवसर प्राप्त हो रहा है और उससे लाभ प्राप्त हो रहा है। तो इस प्रकार की पहल परम पावन जी करते आ रहे हैं। तो परम पावन जी की आयु आज के समय में सतासी वर्ष की हो चुकी है तथा वे इस उम्र में भी निरंतर विश्व समुदाय हेतु सुख शांति का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने अपने जीवन के लक्ष्यों को, लक्ष्य को चार भागों में बांटा है, जिसे उनकी प्रमुख चार प्रतिबद्धताएँ भी कहा जाता है, जो कि निम्नलिखित हैं। सर्वप्रथम मानव मूल्यों को बढ़ावा देना। परम पावन जी हमेशा कहते हैं कि हम सभी का जन्म एक तरह से हुआ है, हम सभी माँ से जन्म लेते हैं और माँ के जन्म पैदा होते ही माँ माँ की करुणा के अधीन, उनके स्नेह के अधीन हम रह कर के अपने जीवन की शुरुआती शुरुआत करते हैं। तो इसलिए हमें अपने जो हमारे मूल्य हैं, हर जो जो कि सभी मनुष्यों में ये मानव मूल्य जन्म लेने से ही प्रारंभ होते हैं, उनको बढ़ावा देना चाहिए। दूसरा, कि इस दुनिया में रहने वाले ज़्यादातर लोग किसी न किसी धर्म परंपरा को मानते हैं। तो धर्म परंपरा को मानना आपका मौलिक अधिकार है, आपका व्यक्तिगत अधिकार क्षेत्र है, लेकिन इन धर्मों के बीच में एक सद्भाव होना चाहिए, सद्भावना होना चाहिए और एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए। इसलिए हम अक्सर देखते हैं कि परम पावन जी जहाँ भी जाते हैं तो हमेशा अन्य परंपराओं के, चाहे वो मस्जिद हो, चाहे गिरजाघर हो, चाहे मंदिर हो, जैसा भी हो, जिन परम पावन जी को जो भी बुलाता है तो वहाँ पर जाकर सर्व धर्म धर्म समभाव को बढ़ावा देने के लिए हमेशा प्रेरित करते हैं, उसके लिए हमेशा प्रयासरत रहते हैं। तीसरा, परम पावन जी की जो प्रतिबद्धता है वो तिब्बत की संस्कृति, धर्म एवं पर्यावरण का रखरखाव करना। तिब्बत की संस्कृति हजारों वर्ष प्राचीन है। धर्म भी भारत से गया हुआ धर्म है। नालंदा परंपरा वहाँ स्थापित है, जहाँ पर अभी तक डेढ़ हज़ार वर्ष से अधिक समय से वहाँ के विद्वानों ने अध्ययन अध्यापन करके रख रखाव किया है, तो उसका संवर्धन करना है। और पर्यावरण जो कि विश्व के लिए, ये सभी के लिए एक प्रकार से एक चुनौती का विषय है। और भारत तथा पाकिस्तान, बांग्लादेश, इन देशों में बहने वाली नदियाँ, ब्रह्मपुत्र हो चाहे हमारी जो सिंधु नदी हो, इस पर लाखों करोड़ों लोगों का जीवन आश्रित है, उसको भी हमें संरक्षित करने की आवश्यकता है। पर्यावरण अगर तिब्बत का संरक्षित रहेगा तो निश्चित रूप से हमारा जीवन भी उस पर अच्छी तरह से चल सकता है, लोगों को पानी प्राप्त हो सकता है। और चौथी उनकी प्रतिबद्धता कि प्राचीन भारतीय विद्या और खासकर नालंदा परंपरा को पुनर्जीवित करना है। तो परम पावन जी कहते हैं कि हमने भौतिक रूप से बहुत विकास किया है। भौतिक रूप से विकास होने के बावजूद हमें मानसिक सुख शांति की प्राप्ति नहीं होती है। आए दिन बहुत सारे लोग आत्महत्या करते हैं, दुखी रहते हैं और ख़ासकर ऐसा बड़े शहरों में देखा जाता है। तो हमने भौतिक विकास के इतना जो कर लिया, लेकिन फिर भी मन में सुख शांति नहीं है। वो मन और मन में सुख शांति सिर्फ और सिर्फ भारतीय प्राचीन विद्या से आ सकती है। तो यहाँ उनका कहने का अर्थ है कि जो हमारे बौद्ध मनोविज्ञान है, जिसमें चित्त और चैतसिक की बात की जाती है कि किस प्रकार से हमारा मन कलुषित हो जाता है, किस प्रकार से हमारा मन विचलित हो जाता है, तो उसको ठीक किया जाए, उसको संरक्षित किया जाए, उसका समाधान किया जाए। इसलिए प्राचीन भारतीय विद्या के माध्यम से हो सकता है और विश्व की एकमात्र जो विद्या है वो प्राचीन भारतीय विद्या के माध्यम से ही आधुनिक और प्राचीन दोनों को एक साथ जोड़ा जा सकता है, ये परम पावन जी कहते हैं। और ये इस तरह के कार्य करने की क्षमता केवल और केवल भारत में ही है। तो ये परम पावन जी का एक बड़ा विश्व के लिए संदेश है कि भारत से सीखना चाहिए, उनसे जानना चाहिए। परम पावन जी अपने आप को भारत का पुत्र भी कहते हैं। तो ये किसी राजनीतिक उद्देश्य के लिए कहते हैं ऐसा नहीं है, बल्कि वो इसलिए कहते हैं कि मेरा अधिकांश जीवन भारत के भोजन पर निर्भर रहा है। जो भी शरीर आज जो दिख रहा है वो भारतीय भोजन को प्राप्त करके खा के हमारा जो शरीर बना हुआ है। और जो भी जो प्रज्ञा है, जो आध्यात्मिक विकास हुआ है, वो भारतीय बौद्ध दर्शन को सीख करके, नालंदा के विद्वानों को के द्वारा लिखे गए ग्रंथों को पढ़ करके, सीख करके, शास्त्रार्थ करके, चर्चा करके उससे प्राप्त हुआ है। इसलिए मानसिक रूप से कहूँ और शारीरिक रूप से कहूँ तो मैं दोनों तरह से भारतीय पुत्र होने का दावा करता हूँ, ये परम पावन जी हमेशा कहते हैं। हालांकि इसके लिए लोग राजनीतिक अर्थ निकाल लेते हैं, तो लोग कुछ भी अर्थ निकालें ये अलग बात है, लेकिन ये अगर लॉजिकली देखा जाए तो ये वास्तव में सत्य है। अंत में मैं एक भारतीय एवं उनका हिंदी अनुवादक होने के नाते यही अनुरोध करना चाहूँगा कि भारत सरकार उन्हें भारत रत्न से सम्मानित कर भारत तथा विश्व के तमाम लोगों के मान को बढ़ाने का प्रयास करने की कृपा करे। परम पावन दलाई लामा जी दीर्घायु को प्राप्त हों, ऐसी मेरी प्रार्थना है। आप सभी को नमो बुद्धाय, टच दिले।